नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 25 दिसंबर, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board Inter Practical परीक्षा 2024 के लिए एडमिट कार्ड जारी। मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना का ऐसे उठाएं लाभ। प्राची देसाई ने मनोज बाजपेयी को लेकर कही ये बात। बढ़ रहे कोविड मामले के बीच WHO ने देश से निगरानी बढ़ाने को कहा। भारतीय महिला क्रिकेट टीम का वानखेड़े में डबल धमाका। अब चले बढ़ते हैं बिहार की अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। पचासी पदों पर GIC अधिकारी के लिए निकली vacancy. General insurance corporation of India GIC के द्वारा स्किल एक ऑफिसर पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वह लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक वेबसाइट gicre.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि भर्ती अभियान संगठन में पचासी पदों को भरेगा। वहीं इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अलग अलग पदों के लिए अलग अलग योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी की गई अधिसूचना को जरूर देख लें। आज है Christmas Day, CM Nitish ने दी बधाई। ईसाई धर्म में प्रमुख क्रिसमस का त्योहार बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा। इस क्रिसमस के त्योहार को जीसस यीशु के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। इस अवसर पर लोग church जाते हैं, कैंडल जलाते हैं, प्रार्थना करते हैं और अपने घर व क्रिसमस ट्री सजाते हैं। इस दिन को लोग बड़े ही धूमधाम से केक कटकर पार्टी के साथ एंजॉय करते हुए मनाते हैं। छोटे बच्चों को सांता क्लॉज का इस दिन खास इंतजार रहता है, क्योंकि बच्चों के लिए सांता क्लॉज चॉकलेट, गिफ्ट्स और न जाने कई चीजें लेकर आते हैं। क्रिश्चियन मान्यताओं के अनुसार इस दिन यानी 25 दिसंबर को ही बेथलेहम में मरियम ने यीशु को जन्म दिया था। तब से इस दिन को बड़े ही धूमधाम से मनाने का प्रचलन शुरू हुआ। आज क्रिसमस के मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी राज्यवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई हैं। उन्होंने कहा कि प्रभु यीशु मसीह का संदेश त्याग, शांति, प्रेम एवं करुणा का है, जो संपूर्ण मानव जाति के कल्याण के लिए है। प्रभु यीशु मसीह के संदेश को अपने जीवन में उतारे। मुख्यमंत्री ने विश्वास व्यक्त किया है कि क्रिसमस का पर्व राज्यवासियों में प्रेम, सद्भाव के साथ साथ सुख, शांति एवं समृद्धि लेकर आएगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे शेरशाह सूरी मस्जिद के बारे में। शेरशाह सूरी मस्जिद को शेरशाही के नाम से भी जाना जाता है, जो patna शहर में स्थित है। यह मस्जिद अफगान शैली की वास्तुकला का एक बेहतरीन उदाहरण है, जिसे शेरशाह सूरी ने अपने वर्चस्व की याद में बनवाया था। मस्जिद परिसर के भीतर मकबरा मौजूद है, जो एक अष्टकोणीय पत्थर से ढका हुआ है। शेरशाह सूरी मस्जिद का मुख्य आकर्षण इसका केंद्रीय गुंबद है, जो चार छोटे गुंबदों से घिरा हुआ है। इसे वास्तुकला का अजूबा ही कहा जाएगा कि गुंबद को चाहे किसी भी कोण या दिशा से देखा जाए, केवल तीन ही गुंबद हर बार नजर आएंगे। इस मस्जिद की खूबसूरती और प्रेरणादायक वास्तुकला को दुनिया भर के पर्यटक सराहते हैं। मस्जिद का निर्माण 1540 में शेरशाह सूरी के शासनकाल में शुरू हुआ और यह 1545 में पूरा हुआ। यह भारत की कई ऐतिहासिक मस्जिदों में से एक है और patna में एक मील का पत्थर है।
Bihar board inter practical परीक्षा 2024 के लिए एडमिट कार्ड जारी। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो Bihar Board Inter Practical परीक्षा 2024 में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार बोर्ड के द्वारा इंटर प्रैक्टिकल परीक्षा 2024 के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। ऐसे में छात्र से बिहार बोर्ड के आधिकारिक website H T T P colon slash slash senior secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर अपने यूजर I D और पासवर्ड के जरिए 9 जनवरी 2024 तक डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि बोर्ड की ओर से मुख्य परीक्षा के लिए अलग से एडमिट कार्ड को जारी किया जाएगा। वहीं सबके अलावा अगर छात्रों को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में किसी प्रकार की परेशानी होती है तो इसके लिए छात्रों को बोर्ड के द्वारा जारी किए गए हेल्पलाइन नंबर का सहारा लेना होगा। मालूम हो कि एडमिट कार्ड के बिना छात्रों को एग्जाम सेंटर में एंट्री नहीं मिलेगी। मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना का ऐसे उठाए लाभ। अगर आप बिहार सरकार के साथ निश्चय के तहत हर खेत तक सिंचाई का पानी के अंतर्गत मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस योजना की विशेषता के अंतर्गत चार छह इंच व्यास के निजी नलकूपों पर अनुदान, दो से पाँच एचपी के मोटर पंप पर अनुदान, न्यूनतम चालीस डेसिमल भूखंड की पात्रता और अनुदान का भुगतान दो चरणों में आधार लिंक बैंक खाते में शामिल है। मालूम हो कि योजना के तहत तीस हजार नलकूपों पर अनुदान दिया जाता है। ऐसे में अगर आवेदन की प्रक्रिया एवं स्वीकृति की बात करें तो पूर्व से सर्वेक्षित प्लांट स्थलों पर आवेदन विभागीय अभियंताओं द्वारा चिन्हित स्थल पर प्राप्त किया जाएगा। किसानों के द्वारा भी नए आवेदन किए जाएंगे। किसान की व्यक्तिगत जानकारी लेने के अतिरिक्त आधार का सत्यापन, संबंधित अभिलेख जैसे जियो टैग, फोटो, भूधारकता प्रमाण पत्र एवं जाति प्रमाण पत्र, अन्य विभाग से लाभ न लेने की घोषणा पत्र आदि लिए जाएंगे। नलकूप अधिष्ठापन की स्वीकृति विभागीय अभियंताओं के द्वारा स्थल निरीक्षण व जांचोपरांत की जाएगी और आवेदन प्राप्ति स्वीकृति वह और अस्वीकृति की सूचना किसान को दी जाएगी। राज्य के बसों में ड्राइवर के साथ कंडक्टर भी रखेंगे लाइसेंस। ड्राइवर के सहयोगी कंडक्टर को भी राज्य में चलने वाली यात्री बसों में लाइसेंस रखना होगा। कंडक्टर अपना काम नहीं कर पाएंगे यदि उनके पास लाइसेंस नहीं होगा। बता दें कि इस बात का निर्णय परिवहन विभाग की समीक्षा बैठक में लिया गया है। साथ ही यह भी सुनिश्चित करने को कहा गया है कि शहरी और ग्रामीण इलाकों में यात्रियों की सुरक्षा का अनुपालन करें। विभाग के मुताबिक बसों में ड्राइवर के साथ कंडक्टर का भी लाइसेंस जरूरी होता है, लेकिन इस नियम का पालन नहीं किया जाता है। मगर अब ऐसा नहीं होगा। इस नियम को लेकर जांच भी की जाएगी। बिहार में फिल्म पॉलिसी और मेडल लाओ नौकरी पाओ पर तेजस्वी ने की चर्चा। तेजस्वी यादव ने बिहार में फिल्म पॉलिसी की चर्चा की है और साथ ही एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने मेडल लाओ नौकरी पाओ का भी नारा दिया। उन्होंने कहा कि बच्चों को सिर्फ पढ़ाई लिखाई ही नहीं, खेल कूद में भी आगे होने की जरूरत है। बिहार में मेडल लाकर कोई बीडीओ तो कोई इंस्पेक्टर बन रहा। उन्होंने बताया कि जो भी मेडल लाएगा नौकरी पाएगा। बिहार में इक्यासी लोगों को नौकरी मिलने जा रही है। इन खिलाड़ियों को अधिकारी बनाया जा रहा। वहीं फिल्म पॉलिसी को लेकर उन्होंने कहा कि बिहार में जल्द फिल्म पॉलिसी लागू होगी, साथ ही बड़े पैमाने पर फिल्मों की बिहार में शूटिंग होगी, जिससे बिहार में फिल्म इंडस्ट्री को बढ़ावा मिलेगा।
Patna high court सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Patna High Court में सहायक भर्ती परीक्षा में भाग लिए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Patna High Court में सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। ऐसे में अभ्यर्थी अपना रिजल्ट आधिकारिक website Patna high court dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं। बता दें कि इस जारी किए गए रिजल्ट में कुल एक हजार नौ सौ उनसठ अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। वहीं यह परीक्षा तेरह अगस्त दो हज़ार तेईस को आयोजित की गई थी। इसके साथ ही इस संबंध में आधिकारिक नोटिस भी जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि जिन उम्मीदवारों ने लिखित परीक्षा के सामान्य अंग्रेजी और सामान्य हिंदी दोनों भागों में न्यूनतम योग्यता मानदंड प्राप्त कर लिया है, उन्हें उपलब्धता के अनुसार विज्ञप्ति रिक्ति के मुकाबले तीन गुना का अनुपात में परिणाम की तैयारी के लिए ध्यान में रखा गया है। बता दें कि जिन अभ्यर्थियों का चयन किया गया है उनके लिए सीपीटी अस्थायी रूप से सत्रह और अठारह जनवरी दो हज़ार चौबीस को आयोजित की जाएगी। इसके लिए भी बहुत जल्द ही वेबसाइट पर एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे गंगानाथ झा के बारे में। महामहोपाध्याय सर गंगानाथ झा संस्कृत, भारतीय दर्शन और बौद्ध दर्शन के विद्वान थे। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने संभवतः किसी भी अन्य विद्वान की तुलना में सबसे अधिक संस्कृत दार्शनिक ग्रंथों का अनुवाद किया है और उनके द्वारा अनुवादित ग्रंथों के उल्लेखनीय उदाहरणों में श्लोक वर्तिका, तंत्र वर्तिका और सबारा भाष्य शामिल है। डच प्राच्यविद जान विलेम डी जोंग के अनुसार उनके अनुवादों को सुरुचिपूर्ण या शाब्दिक के रूप में वर्णित नहीं किया जा सकता। हालांकि वे पाठ में व्यक्त सामान्य विचारों को काफी अच्छी तरह प्रस्तुत करते हैं। उन्हें दरभंगा राज्य के महाराजा द्वारा पुस्तकालयाध्यक्ष नियुक्त किया गया। उन्नीस सौ बीस और उन्नीस सौ तेईस के बीच उन्होंने भारत की केंद्रीय ब्रिटिश सरकार में राज्य परिषद के सदस्य के रूप में कार्य किया। वह उन्नीस सौ तेईस से उन्नीस सौ बत्तीस तक इलाहाबाद विश्वविद्यालय के कुलपति रहे। इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने उनके सम्मान में गंगानाथ झा छात्रावास की स्थापना की। प्राची देसाई ने मनोज बाजपेयी को लेकर कही ये बात। अभी हाल में ही प्राची देसाई ने ओटीटी प्लेटफॉर्म में अपने करियर की शुरुआत की है। उन्होंने यह शुरुआत तेलुगु प्लेटफॉर्म से की। इस वेब शो का नाम ढूठा है। एक मीडिया साक्षात्कार में उन्होंने अपने इस यात्रा के कई पहलुओं पर कई विचार साझा किए, जहां उन्होंने अपने can you hear it के सह कलाकार मनोज बाजपेयी को जीवित किंवदंती कहा। उन्होंने बताया कि मनोज सर के साथ यह कभी न खत्म होने वाली सीख है, क्योंकि अपने जीवन में इस तरह के अनुभव के साथ एक व्यक्ति होना और इस नए युग के सबसे बेहतरीन और परिष्कृत अभिनेताओं में से एक जिसे हमेशा याद किया जाएगा, वह ऐसा है कि एक जीवित किंवदंती इतनी सफलता और प्रशंसा के बाद इस स्तर पर उन्हें काम करते हुए देखना आश्चर्यजनक है कि उनके हार न मानने का जज्बा है। पूर्व मंत्री रामचंद्र राय का बिरासी वर्ष में patna में निधन। मोहिउद्दीन नगर के पूर्व विधायक रामचंद्र राय का शनिवार देर रात को बिरासी वर्ष की आयु में patna स्थित आवास पर निधन हो गया। बता दें कि वह बीते कुछ दिनों से अस्वस्थ चल रहे थे। वहीं उनका दाह संस्कार पैतृक गांव मोहिउद्दीन नगर के कुरसाहा में किया जाएगा। मालूम हो कि यह एक कुशल राजनीतिज्ञ के साथ साथ samastipur के चर्चित अधिवक्ता भी थे। उनके निधन पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। CM Nitish ने कहा कि रामचंद्र राय ने चार बार विधानसभा का प्रतिनिधित्व किया, एक बार मंत्री के रूप में भी अपनी जिम्मेदारी का कुशलतापूर्वक निर्वहन किया था।
अपने क्षेत्र में वह काफी लोकप्रिय थे। वह एक कुशल राजनेता एवं समाज सेवी थे। सामाजिक कार्यों में उनकी गहरी अभिरुचि थी। वह मिलनसार व्यक्ति थे। उनके निधन से राजनीतिक एवं सामाजिक क्षेत्र में अपूर्णीय क्षति हुई है। बता दें कि रामचंद्र राय का अंतिम संस्कार राजकीय सम्मान के साथ किए जाने का निर्देश जारी किया गया है। पूर्णिया एयरपोर्ट को लेकर केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री ने दिया अपडेट। पूर्णिया एयरपोर्ट को लेकर केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री का बयान सामने आया है। उन्होंने पूर्णिया सर्किट हाउस में संवाददाताओं से कहा कि पीएम मोदी की गारंटी वाली सरकार में देश की चौमुखी उन्नति हो रही है। पीएम की सोच है कि हवाई चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज में बैठेगा। पूर्णिया एयरपोर्ट को लेकर काम जारी है। यहाँ से जल्द उड़ान शुरू होने वाली है। उड़ान योजना के तहत केंद्र सरकार तीन सालों तक क्षतिपूर्ति भी देती है। अगर पूर्णिया में एयरलाइन में पचास सीट है और पाँच सीट यात्री मिले, छह सीट पर यात्री नहीं मिले तो इसकी क्षतिपूर्ति भी केंद्र सरकार देगी। यह तीन सालों तक होगा। चार पहिया वाहन से 375 लीटर शराब जब्त। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही। बता दें कि ताजा मामला बिहार के नवादा जिले के स्टेट हाईवे सत्तर गया रजौली मुख्य मार्ग के मुरली चेक पोस्ट का है, जहां परना डाबर की पुलिस के द्वारा एक चार पहिया वाहन पर लोड तीन सौ पचहत्तर लीटर देशी महुआ शराब बरामद किया गया है और साथ ही एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है। फिलहाल चार पहिया वाहन के मालिक और शराब तस्कर के विरुद्ध उत्पाद अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज कर अग्रतर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी थाना अध्यक्ष जितेंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर में राज्यपाल ने चार दिवसीय फैमिली कैंप का किया शुभारंभ। बिहार राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा बीते दिन राजगीर स्थित अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर में youth hostel association of India की राज्य शाखा का चार दिवसीय फैमिली कैंप 2023 का आयोजन किया गया, जो कि 27 दिसंबर 2023 तक चलने वाला है। इस दौरान राज्यपाल को एक शॉल एवं मोमेंटो देकर उनका स्वागत किया गया। वहीं इस मौके पर उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि फैमिली एसोसिएशन ऑफ इंडिया का यह जो कार्यक्रम है यह अपने देश को समझने के लिए है। हमारा देश इतना बड़ा है कि हमारी पूरी जिंदगी यहाँ बीती तो भी हम अपने देश में पूरे जगह पर भ्रमण नहीं कर पाएंगे। इस देश की विरासत पर ऐतिहासिक संस्कृति, समृद्धि, परंपरा पर हम सबको गर्व है। इसलिए हमारा यह जो कार्यक्रम है फैमिली कैंपेन, अपने परिवार के साथ सभी जगह से लोग इकट्ठा आए हैं और प्रदेश को समझे, देश को समझे, यहाँ का रहन सहन कैसा है, यहाँ के वेशभूषा कैसी है, खान पान की रीति रिवाज कैसी है, क्या भाषा बोलते हैं, इन सबको कभी न कभी समझने की आवश्यकता होती है। यहाँ आकर आप एक एक प्रदेश को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। अगले कुछ घंटों में गिरेगा बिहार का तापमान। बिहार का मौसम एक बार फिर करवट बदल रहा है। सूबे में ठंड ने दस्तक तो जरूर दे दी है, लेकिन कनकनी वाली ठंड अभी भी सूबे में नहीं पड़ रही। बता दें कि मौसम विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अगले पांच दिन तक पारा बढ़ेगा, इसकी वजह से ठंड और कम होगी। मौसम वैज्ञानिक अनूप कुमार चौबे ने बताया कि साल के आखिरी दिनों में पहाड़ों पर बर्फबारी हो सकती है। ऐसे में मौसम में बदलाव होगा और उनतीस दिसंबर के बाद कड़कड़ाती ठंड पड़ेगी। कड़ाके की ठंड में राहत की बात यह होगी कि दिन में धूप निकलने से लोगों को राहत मिलेगी, लेकिन शाम होते ही ठंड का सितम महसूस करने को मिलेगा। मौसम विभाग की माने तो नए वर्ष 2024 का आगाज ठंड से होगा, यानी नए साल के पहले सप्ताह में लोगों को कनकनी वाला ठंड से सामना करना पड़ेगा। दिन में मौसम साफ रहेगा और धूप निकलने से लोगों को राहत मिलेगी, लेकिन साल की शुरुआत में भी सर्दी का सितम जारी रहेगा। उनतीस और तीस दिसंबर से मौसम में बदलाव शुरू हो जाएगा। मौसम विभाग का कहना है कि उस समय ठंडी हवाएं चलने से तापमान तेजी से नीचे जाएगी। गंगा के रास्ते सामान का एक्सपोर्ट इंपोर्ट हुआ शुरू। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के द्वारा बिहार की राजधानी patna से कोलकाता के बीच गंगा मार्ग से सामान का आयात निर्यात करना शुरू कर दिया गया है। बता दें कि बीते शनिवार को patna के गायघाट स्थित बंदरगाह से अमेजॉन का चार कंटेनर माल लेकर रविंद्रनाथ टैगोर जहाज रवाना हुआ। इस संबंध में I W A I के निदेशक एल के रजक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि प्राधिकरण और अमेजन के बीच हुए समझौते के बाद पहली बार सामान को patna से कोलकाता भेजा गया है। इसके साथ ही कई और अन्य बड़ी कंपनियां भी हैं जिन्होंने सामान की ढुलाई के लिए संपर्क किया है। गायघाट बंदरगाह से जहाज का परिचालन शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा किया जा रहा है, जो कि छह दिनों में कोलकाता पहुंच जाएगा। बढ़ रहे कोविड मामले के बीच WHO ने देश से निगरानी बढ़ाने को कहा। एक बार फिर से कोविड के मामलों में बढ़ोतरी होते जा रही है। ऐसे में इसको देखते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा दक्षिण पूर्व एशिया के देशों से कोविड 19 और इसके नए उपस्वरूप के जे एन एक तथा इन्फ्लुएंजा सहित श्वसन रोग के बढ़ते मामलों को देखते हुए निगरानी व्यवस्था को और मजबूत करने का आग्रह किया गया है। डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया की क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह के द्वारा कहा गया कि कोविड उन्नीस वायरस विश्व स्तर पर सभी देशों में फैलता, परिवर्तित और प्रसारित होता रहता है। वर्तमान साक्ष्य से पता चलता है कि जे एन एक द्वारा उत्पन्न आंतरिक सार्वजनिक स्वास्थ्य जोखिम कम है। इसके विकास के अनुसार हमें अपनी प्रतिक्रिया तय करनी चाहिए और लगातार नजर रखनी चाहिए। इसके लिए देश को निगरानी और अनुक्रमण को मजबूत करना होगा और आंकड़ों को साझा करना सुनिश्चित करना होगा। उन्होंने कहा कि हाल के सप्ताह में जे एन एक के मामले कई देशों में सामने आए हैं और इसका प्रसार विश्व स्तर पर तेजी से बढ़ रहा है। यह आशंका है कि यह स्वरूप अन्य वायरस और बैक्टीरिया संक्रमणों के बीच कोविड उन्नीस के मामलों में वृद्धि कर सकता है, खासकर उन देशों में जहां सर्दियों का मौसम शुरू हो रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत में एक दिन में कोविड उन्नीस के छह सौ छप्पन नए मामले सामने आए हैं। वहीं उपचाराधीन मरीजों की संख्या बढ़कर तीन हजार सात सौ बयालीस हो गई है। बिहार में शराबबंदी को लेकर जीतन राम मांझी का बयान। बिहार में शराबबंदी को लेकर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा एक बार फिर से अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि आवश्यकता के मुताबिक शराब का सेवन फायदेमंद होता है, इसलिए बिहार में भी गुजरात की तर्ज पर शराबबंदी लागू हो। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार की शराबबंदी बिहार में नौ सौ चूहे खाकर हज जाने वाली बात है। शराब एक पेय पदार्थ है और आवश्यकता अनुसार इसका सेवन फायदेमंद होता है। इस बात को हम पहले से कह रहे हैं। खासकर जो गरीब और कमजोर लोग होते हैं वह कड़ी मेहनत करते हैं, उन्हें एक तय मात्रा में शराब पीना बहुत जरूरी होता है। इसी बात को कहते हैं तो लोग तरह तरह की बात करते हैं। गुजरात सरकार को धन्यवाद देते हैं कि गिफ्ट सिटी के नाम पर उन्होंने आज शराब को खोल दिया है। सरकार ने यह फैसला इसलिए किया कि बाहर से व्यापार करने वाले लोग गुजरात आते हैं तो उस राज्य को राजस्व की प्राप्ति होती है। शराबबंदी के कारण बिहार में आज पर्यटन विभाग पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका है।
सरकार कागजी बात दिखाकर दावा कर रही है कि पर्यटन व्यापार आगे बढ़ा है। बोधगया में ही बाहर से लोग आते हैं और दिन भर घूमने के बाद वापस बनारस, कोलकाता और हजारीबाग चले जाते हैं। अगर वहां शराब मिलती तो शायद वहां आज जो फॉरेन एक्सचेंज मिल रहा उससे दस गुना अधिक फॉरेन एक्सचेंज मिलता। भाजपा के सम्राट की इंडिया को चुनौती। बिहार भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा बीते दिन तमिलनाडु के डीएमके दयानिधि मारन की हिंदी भाषी लोगों को लेकर दिए गए विवादित बयान पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को घेरा गया। उन्होंने कहा कि दयानिधि मारन ने बिहार का अपमान किया है तो क्या राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस पार्टी और जनता दल यूनाइटेड माफी मांगेगा? बिहार का इस तरह का अपमान भारतीय जनता पार्टी और बिहार के लोग किसी भी हालत में सहन करने का काम नहीं करेंगे। उन्होंने उन्होंने कहा कि दयानिधि को क्षमा मांगनी चाहिए, अगर वह माफी नहीं मांगते हैं तो उसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी आंदोलन करेगी। लालू प्रसाद के परिवार के लोग भ्रष्टाचारी लोग हैं, इन लोगों ने बिहार को लूटने का काम किया है, इन लोगों को शर्म नहीं आ सकती, इन्हें किसी तरह का नोटिस दीजिए, यह लोग बड़े मजे से रहते हैं। याद कीजिए लालू यादव को जब गिरफ्तार किया गया था तब वह हंसते हुए जा रहे थे। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन के लोग समझ चुके हैं, मैं उन्हें खुली चुनौती देता हूँ कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में चाहे वह नीतीश बाबू हो या लालू जी हो या लाल झंडे के लोगों, किसी का खाता नहीं खुलेगा। जदयू की बड़ी बैठक पर CM Nitish के मंत्री का बयान। उनतीस दिसंबर को बिहार की राजधानी patna में होने वाली जदयू के राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बड़ी बैठक को लेकर तैयारियां शुरू हो चुकी है। ऐसे में इस बैठक को लेकर जदयू कोटे से बिहार सरकार के मंत्री विजय चौधरी के द्वारा कहा गया कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक लंबे समय से नहीं हुई थी, लेकिन अब लोकसभा का चुनाव नजदीक है तो राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद करना लाजमी था। उन्होंने कहा कि बैठक में सभी मुद्दों पर विचार विमर्श होगा, लोकसभा चुनाव में रणनीति क्या होगी और उसके बाद के विधानसभा चुनाव में कैसे क्या करना है, इसको लेकर मंथन किया जाएगा। इसके साथ उन्होंने सुशील मोदी पर हमला बोलते हुए कहा कि सुशील मोदी के लिए अब बीजेपी में न तो कोई जगह बची है और न किसी कार्यक्रम के लिए उनसे बातचीत की जाती है। सुशील मोदी की बीजेपी में कोई अहमियत नहीं बची है। ऐसे में जब अपना ही जगह नहीं रहता तो दूसरे की जगह पर तांग झांक करते रहते हैं। भारतीय महिला क्रिकेट टीम का वानखेड़े में डबल धमाका। भारतीय महिला टीम के द्वारा ऑस्ट्रेलिया को घरेलू धरती पर आठ विकेट से धूल चटाया गया। टीम ने दूसरी पारी में पचहत्तर रन बनाकर दो विकेट गंवाते हुए मैच अपने नाम कर लिया। मालूम हो कि भारत ने एकमात्र टेस्ट सीरीज में कंगारू टीम को हार दी है। भारतीय महिला टीम के द्वारा चौथे दिन की शुरुआत करते हुए पहले ऑस्ट्रेलिया की टीम के चार विकेट चटकाए, बाद में दूसरी पारी में बल्लेबाजी करते हुए जीत हासिल करके इतिहास रच दिया। भारतीय गेंदबाजों की ओर से सबसे ज्यादा स्नेह राणा के द्वारा चार विकेट लिए गए। इसके अलावा हरमनप्रीत कौर और राजेश्वरी गायकवाड़ के द्वारा दो दो विकेट लिए गए और साथ ही पूजा वस्त्राकार ने एक विकेट अपने नाम किया। मालूम हो कि भारत ने इस जीत के साथ ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत की धरती पर एकमात्र टेस्ट सीरीज में जीत हासिल करके इतिहास रचा है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भरतपुर के महाराजा सूरजमल की सत्रह में हत्या। मुगल शासक शाह आलम द्वितीय सत्रह सौ इकहत्तर में मराठाओं के संरक्षण में दिल्ली के सिंहासन पर बैठे। स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ बानवे में कन्याकुमारी में समुद्र के मध्य स्थित चट्टान पर तीन दिन तक साधना की। पहला अखिल भारतीय कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस 1924 में कानपुर में संपन्न हुआ। भारत के द्वारा अंतरिक्ष में भेजे गए चंद्रयान एक के 11 में से एक पेलोड्स ने 2008 में चंद्रमा की नई तस्वीर भेजी। महान स्वतंत्रता सेनानी, राजनीतिज्ञ, शिक्षाविद और एक बड़े समाज सुधारक मदन मोहन मालवीय का जन्म अठारह सौ इकसठ में हुआ। संस्कृत भाषा के प्रकांड पंडित गंगानाथ झा का जन्म अठारह सौ बहत्तर में हुआ। ब्रिटिशकालीन भारत के प्रमुख नेता और मुस्लिम लीग के अध्यक्ष मोहम्मद अली जिन्ना का जन्म अठारह सौ छिहत्तर में हुआ। एक प्रसिद्ध चिकित्सक, प्रसिद्ध राष्ट्रवादी मुस्लिम नेता मुख्तार अहमद अंसारी का जन्म अठारह सौ अस्सी में हुआ। प्रसिद्ध संगीतकार नौशाद का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। भारत के दसवें प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म उन्नीस सौ चौबीस में हुआ। भारत के दसवें प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म उन्नीस सौ चौबीस में हुआ। प्रसिद्ध चित्रकार सतीश गुजराल का जन्म उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ। हिंदी साहित्यकार धर्मवीर भारती का जन्म उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ। फिल्म निर्देशक मनी कौल का जन्म उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ। भारतीय अभिनेता प्रेम अदीप का निधन उन्नीस सौ उनसठ में हुआ। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी का निधन उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ। भारत के भूतपूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह का निधन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ। नाटककार, पटकथा लेखक, फिल्म व नाट्य निर्देशक सत्यदेव दुबे का निधन दो हज़ार ग्यारह में हुआ। भारतीय सिनेमा की प्रसिद्ध अभिनेत्री साधना का निधन दो हज़ार पंद्रह में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे कौशल भारत कुशल भारत योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। आज हम बात करेंगे कौशल भारत कुशल भारत योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि ऐसा दावा किया जा रहा है कि कौशल भारत कुशल भारत योजना के तहत ग्राहक सेवा प्रतिनिधि की नियुक्ति की जाएगी एवं अट्ठाईस हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा। नियुक्ति से पूर्व तेरह सौ पचास रुपये का पंजीकरण शुल्क देना होगा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही। व्हाट्सएप ने स्क्रीन शेयर फीचर में दिया नया अपडेट। व्हाट्सएप यूजर्स के एक्सपीरियंस को बेहतर बनाने के लिए कई फीचर्स देते रहता है। इसी कड़ी में कुछ दिनों पहले व्हाट्सएप के द्वारा वीडियो कॉल के दौरान स्क्रीन शेयर करने की सुविधा दी गई थी। वहीं अब कंपनी के द्वारा इस फीचर में कुछ अपडेट लाया गया है, जो कि फिलहाल कुछ बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। दरअसल व्हाट्सएप वीडियो कॉल के दौरान यूजर्स को ऑडियो और वीडियो शेयर करने की सुविधा देने वाला है, यानी यूजर्स वीडियो कॉल में स्क्रीन शेयर के दौरान वीडियो और ऑडियो दोनों शेयर कर पाएंगे और कॉल में जुड़े लोग इसे सुन पाएंगे। इससे पहले केवल स्क्रीन शेयर की सुविधा वीडियो कॉल के दौरान थी। फिलहाल ये अपडेट एंड्रॉइड बीटा टेस्टर्स के पास मौजूद है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है।
जानिए पीएफ अकाउंट में छिपे इस जानकारी के बारे में। वैसी कंपनी जिसमें 20 से ज्यादा कर्मचारी होते हैं, वैसे कंपनी को अपने कर्मचारियों के हित के लिए पीएफ यानी भविष्य निधि खाता खुलवाना अनिवार्य होता है। इस खाते में कंपनी और कर्मचारी दोनों का अपना योगदान होता है। इन कर्मचारियों को जो पीएफ नंबर अलॉट होते हैं, उन पीएफ अकाउंट नंबर में नंबर के साथ इंग्लिश अल्फाबेट भी रहते हैं, जिन्हें अल्फा न्यूमरिक नंबर कहते हैं। इस खास नंबर से कई जानकारियों का पता चलता है। इस नंबर को आप डिकोड करके कई चीजें पीएफ अकाउंट के बारे में समझ सकते हैं, जिनमें राज्य, रीजनल ऑफिस, कंपनी और पीएफ मेंबर कोड आदि की जानकारी शामिल है। उदाहरण के लिए यदि ये नंबर एम एच बी ए एन शून्य शून्य पाँच छः आठ छः पाँच शून्य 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 सात छः दो है, तो इसमें एम एच का अर्थ महाराष्ट्र है और बी ए एन का अर्थ बांद्रा रीजनल ऑफिस है और बाकी नंबर कंपनी की एस्टेब्लिशमेंट आईडी है। प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बिहार पुलिस, बीपीएससी, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में एडीबी ने भारत की विकास दर के अनुमान को बढ़ाकर कितना प्रतिशत किया है? ऑप्शन ए छह दशमलव सात, ऑप्शन बी पांच दशमलव सात, ऑप्शन सी सात दशमलव छह, ऑप्शन डी सात दशमलव पांच। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए छह दशमलव सात। अगला सवाल, हाल ही में दुनिया के शीर्ष पचास एशियाई हस्तियों की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन रहे हैं? Option A Shahrukh Khan, option B Amitabh Bachchan, option C Ratan Tata, option D Mukesh Ambani. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए शाहरुख खान। अगला सवाल, वर्ष सत्रह सौ अड़तालीस में बिहार के किस उपनवाब की हत्या हुई थी? Option A Ali Vardi Khan, option B Haibat Jung, option C Shaukat Jung, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी हैबत जंग। अगला सवाल, मधुबनी चित्रकला के संबंध में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए यह लोक कला है, ऑप्शन बी इसमें अधिकतर महिलाओं की ही भूमिका रही है, ऑप्शन सी यह कला भित्ति चित्र और अरिपन दो प्रकार के हैं, ऑप्शन डी इनमें सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें सभी। अगला सवाल, सोनपुर मेला निम्न में से कहां आयोजित होता है? ऑप्शन ए सोन गंगा के संगम पर, ऑप्शन बी निरंजना नदी के ओएस, ऑप्शन सी गंगा नदी के संगम पर, ऑप्शन डी कोसी घाघरा के संगम पर।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गंगा गंडक के संगम पर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अरशद अंसारी, अनवर करीम खान, विवेक मिश्रा, दीपक कुमार, रवि कुमार राम, अभिषेक कुमार, अंजू कुमारी, रंजीत मिश्रा, ऋषिकेश शाह, नीलेश आर्यन, विकास दास, राजकिशोर महतो, सदुल्ला पलवी, बाबूलाल मरांडी, नीतीश कुमार, अतीक खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, भारतीय महिला टीम के द्वारा ऑस्ट्रेलिया को घरेलू धरती पर हराकर जीत हासिल करने पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।